दोस्तों, बहुत लोग अपना e shram card बना तो रहे हैं, लेकिन बनाने के बाद कभी उस पर फ़ोटो ही नहीं आ रहा है और कभी-कभी तो उसका डिटेल्स ही गायब हो जा रहा है, पूरा ब्लैंक आ जा रहा है। तो वैसा e shram card बनाने का फ़ायदा ही क्या है? तो इसीलिए आपको आज की इस वीडियो में e shram card बनाने का सही तरीका बताने वाले हैं, जिस तरीके से अगर आप e shram card बनाएंगे तो 100% उस पर फ़ोटो आएगा और इसी के साथ फ़ोटो के साथ साथ उसका पूरा डिटेल्स भी आएगा, मतलब प्रॉपर एक e shram card बन के आएगा, जिसमें आपको स्टेप बाय स्टेप मोबाइल के स्क्रीन पर ले जाके बताने वाले हैं। तो वीडियो को प्लीज़ पूरा अंत तक जरूर देखिएगा अगर आप e shram card सही तरीके से बनाना चाहते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं की, अभी अभी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, नोटिफिकेशन बेल जरूर प्रेस कर दीजिएगा। चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। अपने मोबाइल में क्रोम ब्राउज़र को ओपन करेंगे और सामने के ही सर्च बार पे टाइप करेंगे e shram dot G O V dot in और सर्च करेंगे तो ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो चुका है। और दोस्तों यहाँ पे हाईलाइटेड किया हुआ है रजिस्ट्रेशन इज टोटली फ्री, मतलब e shram card बिल्कुल फ्री में बना सकते हैं। बनाने के लिए रजिस्टर ऑन ई श्रम का ऑप्शन आ रहा है मोटा मोटा, इस पर क्लिक करेंगे तो e shram card बनाने का कुछ क्राइटेरिया यहाँ पे दिया हुआ है। सबसे पहला है आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए, आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए और आपके पास कोई एक बैंक अकाउंट होना चाहिए और आपका एज 16 साल से ज़्यादा होने चाहिए और 59 साल से कम होने चाहिए। ये पेंशनधारियों के लिए नहीं है। अब दोस्तों इसका रजिस्ट्रेशन करने के लिए स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो सेल्फ रजिस्ट्रेशन वाले सेक्शन में सबसे पहले अपने आधार कार्ड के रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर को इंटर करेंगे, फिर यहाँ पे कैप्चा डालेंगे और नीचे में दो क्राइटेरिया दिया गया है। सबसे पहला क्राइटेरिया है E P F O employee provident fund organisation वाला अकाउंट आपका नहीं होने चाहिए। बहुत सारे लोग प्राइवेट कंपनी में काम करते हैं, उनका भी ई पी एफ ओ कटता है। तो अगर आप प्राइवेट कंपनी में काम करते हैं और ई पी एफ ओ कटता है तो आप यहाँ पे एलिजिबल नहीं होंगे। जैसे कि यहाँ पे यस कर दिए तो देख सकते हैं you are not eligible for registration. उसके नीचे है एम्प्लॉई स्टेट इंश्योरेंस कॉरपोरेशंस, दोस्तों ई एस आई सी बोलते हैं। ई एस आई सी भी प्राइवेट कंपनी जो लोग काम करते हैं उनका भी कटता है। तो अगर आपका ई एस आई सी कटता है तो यस पे क्लिक करेंगे और देख सकते हैं यू आर नॉट एलिजिबल. और अगर आपका इन दोनों में से कोई भी चीज़ नहीं कटता है तो सिंपली से आपको नो नो पे क्लिक कर देंगे और देख सकते हैं एलिजिबल है और सेंड ओ टी पी वाले बटन पे क्लिक करेंगे। तो दोस्तों रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे ओ टी पी जाएगा, जिसको यहाँ पे इंटर करके सबमिट वाले बटन पे क्लिक करना है। तो सबसे पहले यहाँ पे अपने आधार कार्ड के नंबर को डालेंगे, उसके बाद ऑथेंटिकेट करने का तीन तीन ऑप्शन आ चुका है। दोस्तों सबसे आसान और सबसे बढ़िया तरीका होता है ओ टी पी।
ओटीपी के थ्रू आप अपने आधार कार्ड को बहुत आसानी से ऑथेंटिकेट कर सकते हैं। लेकिन मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो आप दूसरा तरीका अपना सकते हैं जो कि है आइरिस। तो आइरिस से ऑथेंटिकेट करने के लिए आपके पास वो डिवाइस होना चाहिए। अगर है तो बहुत आसानी से ऑथेंटिकेट कर पाएंगे। अगर आइरिस डिवाइस नहीं है तो फिंगरप्रिंट डिवाइस तो बहुत आसानी से मिल जाता है, मॉर्फो का या फिर मंत्रा का, तो उसके थ्रू भी आप अपने आधार कार्ड को बहुत आसानी से ऑथेंटिकेट कर सकते हैं और e shram card बना सकते हैं अगर आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो भी। तो दोस्तों उसके बाद यहाँ पे कैप्चा डालेंगे। तो कैप्चा डालने के बाद I agree वाले बॉक्स पे टिक करेंगे और सबमिट वाले बटन पे क्लिक करना है। तो आधार कार्ड के रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे ओटीपी जाएगा जिसको इस बॉक्स में फिल करना है और वैलिडेट वाले बटन पे क्लिक करके वैलिडेट करेंगे अपने आधार कार्ड को। आधार कार्ड वैलिडेट हो चुका है। स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो अपना पूरा डिटेल्स देख सकते हैं। सिंपली से आपको I agree that all the information shown above the correct, मतलब ऊपर में जो इन्फॉर्मेशन है वो सब का सब सही है, इसके लिए आपको टिक कर देना है और continue to enter other details पे क्लिक करना है। अब हमारा प्रोसेस दूसरा स्टेप में आ चुका है जो कि पर्सनल इन्फॉर्मेशन है। इसके लिए स्क्रॉल करके नीचे आएंगे और अपने पर्सनल इन्फॉर्मेशन को इंटर करेंगे, जिसमें सबसे पहले है रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर जो कि फिल है ऑटो। उसके नीचे इमरजेंसी मोबाइल नंबर है, कोई एक मोबाइल नंबर इंटर करेंगे, एक ईमेल आईडी डालेंगे और फिर मैरिटल स्टेटस चूज करेंगे। उसके नीचे फादर्स नेम डालेंगे, फिर सोशल कैटेगरी चूज करेंगे, एससी है, एसटी है, ओबीसी है या फिर जनरल है। और उसके बाद सोशल कैटेगरी सर्टिफिकेट अपलोड करना है। दोस्तों इसको छोड़ दीजिएगा, कोई मैंडेटरी नहीं है। उसके नीचे ब्लड ग्रुप है, ब्लड ग्रुप चूज कर देंगे। उसके नीचे डिफरेंटली एबल्ड मतलब विकलांग है, यस या फिर नो सिलेक्ट करना है। उसके नीचे नॉमिनी का पूरा डिटेल्स डालेंगे, नाम डालेंगे नॉमिनी को जिसको भी बनाना चाहते हैं। उसके नीचे नॉमिनी का डेट ऑफ बर्थ डालेंगे, नॉमिनी का जेंडर सेलेक्ट करेंगे और फिर नॉमिनी से रिलेशन चूज करेंगे। इतना डिटेल्स को फिलअप करने के बाद सेव एंड कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक करना है। अब दोस्तों हमारा प्रोसेस तीसरा स्टेप में आ चुका है जो कि है एड्रेस। तो स्क्रॉल करके नीचे आएंगे और अपने एड्रेस को इंटर करेंगे। करेंट एड्रेस डालना है, मतलब आप अभी जहाँ पे रह रहे हैं फिलहाल में, तो वहाँ के एड्रेस को इंटर करेंगे और स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो स्टेइंग एट करेंट लोकेशन, मतलब इस जगह पे जो नया जगह पे आप रह रहे हैं वहाँ पे कितने दिनों से रह रहे हैं, तो आप जितने दिनों से रह रहे हैं उसके कैटेगरी को चूज कर लीजिएगा। और इसके नीचे आएंगे तो आपको परमानेंट एड्रेस इंटर करना है, तो जहाँ पे घर होगा वहीं तो परमानेंट एड्रेस होगा, तो वही एड्रेस को इंटर कीजिएगा फिर से और सेव एंड कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक करना है। प्रोसेस चौथा स्टेप में आ चुका है जो कि है एजुकेशन क्वालिफिकेशन। इसमें स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो आपको सिलेक्ट करना है कि कितने पढ़े लिखे हैं, तो जितने भी पढ़े लिखे हैं उसके हिसाब से आपको सिलेक्ट कर लेना है।
और फिर नीचे में एजुकेशनल सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना है। तो अगर आप अपलोड करना चाहते हैं तो अपलोड कीजिएगा, नहीं तो छोड़ भी दीजिएगा, ये कोई मैंडेटरी फील्ड नहीं है। उसके नीचे आपको मंथली इनकम स्लैब चूज करना है कि आप महीने में कितने कमाते हैं, तो जितने भी कमाते हैं उसके हिसाब से सेलेक्ट कीजिएगा। उसके नीचे आपको इनकम सर्टिफिकेट देना है, तो अगर आप देना चाहते हैं तो दे सकते हैं, अगर नहीं देना चाहते हैं तो छोड़ दीजिएगा, ये कोई मैंडेटरी फील्ड नहीं है। अब आपको सेव एंड कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक करना है। अब प्रोसेस पांचवा स्टेप में आ चुका है जो कि है ऑक्यूपेशन एंड स्किल्स। इसके लिए आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है और यहाँ पे अपना प्राइमरी ऑक्यूपेशन चूज करना है कि मतलब आपका प्राथमिक पेशा क्या है, आप करते क्या हैं। तो जैसे कि मान लेते हैं कोई किसान है तो अपना यहाँ पे फार्मर टाइप करेगा तो यहाँ पे फार्मर से रिलेटेड बहुत सारा ऑप्शन आ जाएगा। तो फार्मर में डेयरी फार्मिंग करते हैं तो उसको चूज कर सकते हैं, फार्मर में पोल्ट्री ब्रीडिंग करते हैं तो उसको चूज कर सकते हैं, बॉयलर है, या फिर इसको दूसरे तरीके से भी सर्च कर सकते हैं, जैसे कि क्रॉप ग्रोअर हो गया, कल्टीवेटर हो गया, तो इसको चूज कर सकते हैं। तो मतलब अलग-अलग तरीके से आपको अपने काम को सर्च करना है ताकि वो चीज़ आ जाए जो आप डालना चाहते हैं। तो ऑक्यूपेशन चूज करने के बाद आप नीचे में देख लीजिएगा कि सही चीज़ डलाया है या फिर नहीं। जैसे कि यहाँ पे लिख के आ गया field crop and vegetable grower, मतलब खेत में फसल उगाते हैं और साथ में सब्जी उगाते हैं। तो दोस्तों अब चेक करने के बाद आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है और अपना वर्क एक्सपीरियंस देना है कि कितने सालों से ये सब काम कर रहे हैं। तो आपको अपने हिसाब से चूज कर लेना है। और सेकेंडरी ऑक्यूपेशन भी यहाँ पे डालने का ऑप्शन आ रहा है, तो अगर आप डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, अगर नहीं डालना चाहते हैं तो छोड़ भी सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब दोस्तों आपसे एक सवाल पूछा जा रहा है, how did you acquire skills, मतलब आपने ये खेती बाड़ी का स्किल्स कहाँ से सीखे, खेती करने का कहाँ से सीखे। तो यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है दो दो, तो आपने कहीं से फॉर्मल वोकेशनल ट्रेनिंग लिए हुए हैं तो ऊपर वाले ऑप्शन को चूज करेंगे, अगर नहीं लिए हुए हैं तो नीचे वाले ऑप्शन को चूज करेंगे। अब यहाँ पे सब स्किल्स का ऑप्शन आ गया है, इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन है, जैसे कि हेरिडेटरी है। हेरिडेटरी का मतलब होता है खानदानी चलता हुआ आ रहा है, दादाजी भी खेती किए हैं, फिर पापा भी किए हैं, हम भी कर रहे हैं, तो अगर खानदानी चलता हुआ आ रहा है तो हेरिडेटरी पे क्लिक कीजिएगा। या फिर सेल्फ लर्निंग, आपने कहीं पे सीखा हुआ है तो सेल्फ लर्निंग पे चूज कर सकते। इसके बाद लर्निंग ऑन द जॉब, कहीं पे काम करते हुए आपने इस चीज़ को सीखे हैं तो दोस्तों खेती बाड़ी तो हेरिडेटरी होता है, हेरिडेटरी को चूज कर लेंगे। इसके बाद स्किल टू बी अपग्रेडेड, अपने स्किल को अपग्रेड करना चाहते हैं तो अपग्रेड करने के लिए वोकेशनल ट्रेनिंग लेना पसंद करेंगे या फिर टेक्निकल, तो टेक्निकल ज़्यादा अच्छा है। अब दोस्तों सेव एंड कंटिन्यू का बटन मिल रहा है, इस पर क्लिक करके सेव कंटिन्यू करेंगे। अब यहाँ पे बैंकिंग डिटेल्स का ऑप्शन आ चुका है और यहाँ पे अपने बैंक डिटेल्स को इंटर करेंगे।
जैसे कि बैंक अकाउंट नंबर डालेंगे, फिर से बैंक अकाउंट नंबर डाल के कंफर्म करेंगे, फिर बैंक अकाउंट होल्डर का नेम डालेंगे और फिर आईएफएससी कोड डालेंगे, बैंक का नाम डालेंगे और ब्रांच का नेम डालेंगे। इतने डिटेल्स डालने के बाद सेव एंड कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक करेंगे। दोस्तों हमने एप्लीकेशन फॉर्म को सक्सेसफुली कंप्लीट कर चुके हैं और यहाँ पे सारा के सारा स्टेप ग्रीन हो चुका है। अब दोस्तों एक बार देख लेंगे कि फॉर्म सही से भराया है या फिर नहीं। स्क्रॉल करते जाएंगे, सारा डिटेल्स आते जाएगा। अब यहाँ पे फाइनली सबमिट करने के लिए इस बॉक्स पे टिक करेंगे और फाइनल सबमिट वाले बटन पे क्लिक करके सबमिट करेंगे। और दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं तुरंत ही हमारा e shram card बन के आ चुका है और e shram card बना, साथ में फ़ोटो भी आया और साथ में सारा के सारा डिटेल्स के साथ में बना है। बहुत लोग अपना e shram card बना रहे हैं लेकिन बनाने के बाद उस पर फ़ोटो ही नहीं आ रहा है या फिर डिटेल्स ही लोड नहीं हो पा रहा है, पूरा के पूरा सादा ही रह जा रहा है। तो फिर वैसा e shram card बनाने का क्या मतलब है। दोस्तों हमने आपके सामने e shram card बनाए, तुरंत बनाए, जल्दी बनाए, आसानी से बना, बनाने में कोई दिक्कत भी नहीं आया और बनाने के बाद e shram card पे फ़ोटो भी आया और टोटल डिटेल्स भी आया। तो दोस्तों इस तरीके से आप e shram card बनाएंगे तो बहुत आसानी से बनेगा, जल्दी बनेगा, बनाने में कोई दिक्कत भी नहीं आएगा और फ़ोटो भी आएगा। तो दोस्तों आप खुद से बनाइए, उम्मीद करते हैं कि आपको कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। फिर भी कोई दिक्कत होता है इससे रिलेटेड या फिर आपके मन में किसी भी तरीके का कन्फ्यूज़न है, सवाल है, नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, उसका रिप्लाई हम ज़रूर करेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा होगा प्लीज़ लाइक कीजिएगा। ऐसे वीडियो देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर प्रेस कर दीजिएगा। चलिए चलते हैं, मिलेंगे फिर अगले वीडियो में।